शिनचैन और chop इतनी रात को तुम लोग मुझे कहाँ पे लेकर आ गए हो?
अरे यार हाँ हम लोग के पास एक बहुत ज्यादा ओपी मॉन्स्टर है और वो वाला मॉन्स्टर सिर्फ और सिर्फ रात को निकलता है।
तुम लोग के पास एक मॉन्स्टर है मगर मुझे तो पूरे के पूरे डेथ रन के अंदर मॉन्स्टर्स दिखाई दे रहे हैं।
अरे यार हाँ मुझे पता है कि आपसे ये वाला डेथ रन कभी भी क्लियर होगा नहीं।
शिनचैन शायद तुझे पता नहीं है कि मैंने काफी ज्यादा डेथ रन को क्लियर किया हुआ है, मगर यहाँ पे तुम लोग के सारे के सारे स्पेशल यूनिट्स हैं।
अरे हाँ ना हाँ हम लोग की सारी की सारी आर्मी बहुत ज्यादा खतरनाक और बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है।
ये तो अभी मैं देख लूंगा। और गाइस आप लोग भी शिनचैन और chop की आर्मी को गौर से देखना, ये सारे के सारे स्पेशल यूनिट्स हैं। यहाँ पे एक भी यूनिट मुझे नॉर्मल अभी तक दिखाई नहीं दिया है। ये वाला मगरमच्छ भी दिखने में खतरनाक लग रहा है, मगर वेट यार गाइस ये क्या चीज है? ये तो मुझे कोई टॉय लग रहा है।
अरे यार हाँ एक टॉय नहीं है, हाँ इसके पास बहुत ज्यादा पावर्स होती हैं।
किधर है इसकी पावर्स? मुझे तो दिखाई नहीं दे रही है। ये तो मुझे छोटा सा टॉय लग रहा है। अरे बट टॉय नहीं है, ये बहुत ज्यादा खतरनाक मॉन्स्टर है यार। ये खतरनाक मॉन्स्टर है chop, इसका साइज देख तू, इससे बड़ा तो मेरे ख्याल से ग्रेट बुलडॉग आंट होता है। अरे भाई ग्रेट बुलडॉग आंट से बहुत ज्यादा खतरनाक और बहुत बड़ा साइज में यार। चलो ठीक है, बचेगा तो ये भी नहीं, क्योंकि शायद तुम लोग को पता नहीं कि मेरी आर्मी भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे इन लोग का पीछे हल्क खड़ा हुआ है और ये मॉन्स्टर हल्क है। नॉर्मल हल्क से कई गुना ज्यादा खतरनाक है। आप लोग इसकी शक्ल देख रहे हो, दिखने में कुछ ज्यादा भयानक लग रहा है। हम लोग यहाँ पे पीछे जाके देखते हैं तो ये यहाँ पे मंकी है, इसके पास भी पावर्स तो हैं। पीछे इन लोग का एक अजीबो गरीब डांस हो रहा है। और एक सेकेंड, ये तो इंडोमिनस रेक्स है, मगर ये कोई ऐसा वैसा इंडोमिनस रेक्स नहीं है, ये स्पेशल यूनिट है। बिलीव मी आएगा, इसके पास काफी ज्यादा पावर्स होने वाली हैं। पीछे एक यहाँ पे पैरेट है। अरे वो पैरेट नहीं, डायनासोर है यार,
लेकिन इसकी बॉडी का टेक्सचर तो मकाओ की तरह का है। अरे यार हाँ मुझे मकाओ पैरेट बहुत ज्यादा पसंद है, लेकिन यार हाँ ये डांस हो रही है और ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है।
ठीक है शिनचैन बचेगा तो ये भी नहीं। हम लोग यहाँ से पीछे आकर देखते हैं तो यहाँ पे मैमूथ आ चुका है। मैमूथ के पास भी काफी ज्यादा पावर्स होती हैं। और यहाँ पे वूली राइनो, इसके पीछे स्मेलाडॉन, और एक सेकेंड यहाँ पे आर्क का एंक्लोसोस खड़ा हुआ है, मगर आर्क के एंक्लोसोस के पीछे ये वाला मॉन्स्टर तो chop का था ना। अरे भाई ये वाला मॉन्स्टर भी मेरे और ये वाला मॉन्स्टर भी मेरा यार। इतने ज्यादा यूनिट्स तुम लोग कहाँ से लेकर आ गए हो?
अरे यार हमने आप हम लोग के सारे के सारे डेथ रन को क्लियर कर लेते हो, इसलिए आज हम लोगों ने बहुत ज्यादा खतरनाक डेथ रन बना दिया है।
क्लियर कर लूंगा शिनचैन, मैं इसको भी क्लियर कर लूंगा, लेकिन तुम लोग का बॉस यूनिट किधर है? अरे हम लोग का बॉस यूनिट यहाँ पर है यार। एक सेकेंड, ये बॉस यूनिट है या फिर किसी का हाथ है? खैर हम लोग वहां पे जाके उसको देख लेंगे। एक और खतरनाक मॉन्स्टर क्रोकोडाइल है यहाँ पर, इसके पीछे यहाँ पे एंक्यूसोरस की कॉपी है। ये तो एक सेकंड में मर जाएगा। तीन मुंह वाला सांप है, स्कॉर्च का फादर है, स्टील सोनिक भी है इन लोग के पास। और फाइनली यार गाइस एक मुझे नॉर्मल यूनिट यहाँ पे दिखाई दे गया है। अरे वो दिखने में नॉर्मल है मगर ये भी स्पेशल है यार। चलो ठीक है, इसकी पावर्स भी हम लोग देख लेंगे। मगर एक सेकेंड, इन लोग के पास तो ये वाला गॉडजिला भी है, खतरनाक तो ये भी काफी ज्यादा होता है। इसके पीछे यहाँ पे आर्क का स्पाइनोसॉरस है, मगर आ गया जो ये वाला डायनासोर है ये बहुत ही ज्यादा भयानक और अजीबो गरीब है। आप लोग इसकी शक्ल देखो, दिखने में ये आप लोग को कहाँ से मॉन्स्टर लग रहा है। लेकिन यार गाइस मैं आप लोग को एक बात बताता हूँ, इसका मुंह बहुत ही ज्यादा खुलता है। मेरी आर्मी को खाने की कोशिश करेगा, मगर मैं भी बहुत ज्यादा सोच समझ के अपनी आर्मी को खड़ा करने वाला हूँ। इसकी आप लोग टेल का साइज देखो, इसकी मुंह से बड़ी तो इसकी टेल है।
लेकिन खैर हम लोग यहाँ पे पीछे जाके
देखते हैं तो ये वाला डायनासोर ओपी है। इसकी पावर का मुझे पता है गाइस, बिलीव मी ये काफी ज्यादा खतरनाक है। लेकिन मैंने देखना है शिनचैन और chop का बॉस यूनिट। ये क्या चीज है chop? ये तो एक हाथ है।
अरे यार हमें दिखने में ये आपको हाथ लग रहा है, मगर यार हमने ये बहुत ज्यादा ओपी होता है।
क्या ओपी है इसके अंदर? ये तो कटा हुआ हाथ है। शिनचैन कहाँ पे लेकर आ गए तू मुझे? ये तो मुझे किसी मॉन्स्टर से कम नहीं लग रहा है।
अरे यार हमें देखा, मैंने आपको बोला था ना कि हम लोग का ये बात देखते हैं बहुत ज्यादा भयानक है।
भयानक तो है, मौसम भी ठीक नहीं है, लेकिन यार आसमान बहुत ज्यादा अच्छा है। आसमान को अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोग को डर नहीं लगेगा। लेकिन जैसे ही हम लोग अपनी नजरें नीचे लेकर आएंगे तो आप लोग देख रहे हो पीछे एक काफी ज्यादा खतरनाक कैसल है और कैसल के बाहर यहाँ पे ये वाला हाथ है। मुझे ये तो पता है कि ये वेडनेसडे का हाथ है, लेकिन मुझे ये भी पता है कि ये काफी ज्यादा चालाक होता है, मगर अब पता नहीं इसके पास पावर्स कितनी होंगी और ये अटैक किस तरह करेगा।
अरे यार हाँ मैं ये वाला हाथ आपके डायनासोर का गला पकड़ लेगा।
गला पकड़ लेगा, गला पकड़ने दूंगा तो पकड़ेगा ना। दिखने में तो किसी इंसान का हाथ है, चार उंगलियां और एक थंब है, मगर यहाँ पे तो कुछ ज्यादा ही अजीबो गरीब कट्स हैं इसके ऊपर। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि ये अटैक किस तरह करेगा। अरे भाई मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपके यूनिवर्स के गले को पकड़ के नीचे फेंक देगा यार। गले को पकड़ के नीचे फेंक देगा। एक सेकंड मैं करता हूँ इसका बंदोबस्त, मैं करता हूँ। सारे के सारे यहाँ पे शिनचैन और chop के स्पेशल यूनिट्स है। मारने के लिए मुझे भी यहाँ पे स्पेशल यूनिट खड़ा करना होगा।
लेकिन यार हमने आप यहाँ पे कौन सा यूनिट खड़ा करोगे?
कौन सा यूनिट नहीं, कौन से यूनिट्स। मैं यहाँ पे एक यूनिट नहीं खड़ा करने वाला हूँ।
अरे यार हमने आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक यूनिट खड़ा करना होगा।
अच्छा एक यूनिट खड़ा करना होगा, तो फिर मैं यहाँ पे सी मॉन्स्टर को लेकर आऊँ क्या? तुम्हें पता है कि जब सी मॉन्स्टर यहाँ पर आएगा तो ये पूरी की पूरी जगह पानी में कन्वर्ट हो जाएगी।
लेकिन यार हमें हम लोगों ने तो कोई भी एक्वाटिक यूनिट खड़ा किया ही नहीं है।
हाँ वैसे तुम लोगों ने एक्वाटिक यूनिट भी नहीं खड़ा किया, फ्लाइंग यूनिट भी नहीं खड़ा किया है, तो फिर मैं यहाँ पे कौन सा यूनिट खड़ा करूँ? मेरे पास काफी ज्यादा ऑप्शंस हैं। हल्क को मारने के लिए मैं एक तो हल्क खड़ा करूंगा, डायनासोर्स को मारने के लिए मुझे गोडजिला खड़ा करना होगा, मगर यहाँ पे जो ये अजीबो गरीब एलियंस हैं इनको मारने के लिए भी तो हम लोग के पास राइजिन है। ओबे यार गाइस राइजिन को कैसे भूल सकता हूँ मैं? मेरी आर्मी तो कंप्लीट हो गई। एक मैं खड़ा करूंगा अपना हल्क, दूसरा मैं खड़ा करूंगा राइजन, और तीसरा यूनिट कौन सा खड़ा करूं? बल्कि हाँ यार गाइस गोडजिला है ना, डायनासोर्स को मारने के लिए गोडजिला खड़ा करूंगा। तीनों के तीनों यूनिट्स मैंने चूज कर लिए हैं। हमने वो तो ठीक है, लेकिन आपके पास चांस सिर्फ और सिर्फ एक है, तो आपको अपनी आर्मी बहुत ज्यादा सोच समझ के खड़ी करनी होगी, नहीं तो आपकी आर्मी पहली जाएगी फजूल में यार। ऐसा कैसे पहली जाएगी chop? मेरी आर्मी काफी ज्यादा ओपी होने वाली है। तुम लोग बस अभी देखते जाओ कि तुम लोग के साथ होता क्या है। मेरी आर्मी तो यार गाइस यहाँ पर आ चुकी है, जिसके अंदर सबसे ज्यादा खतरनाक मेरा गोडजिला 2014 है। बिलीव मी यार गाइस, ये अकेला शिनचैन और chop की सारे के सारी आर्मी को मार सकता है। लेकिन फिर भी to be on the safe side मैंने यहाँ पे अपनी आर्मी का हल्क भी खड़ा कर दिया है, और ये वाला हल्क शिनचैन और chop के हल्क से काफी ज्यादा खतरनाक है। लेकिन सिर्फ यही नहीं, मेरी आर्मी का यहाँ पे राइजिन भी आ चुका है। इसके पास भी काफी ज्यादा पावर्स होती है, अपने मुंह के अंदर से अजीबो गरीब सा फ्लेम निकालता है। लेकिन शिनचैन और chop देखो मेरा एक रूल है, रात के टाइम तो मैं बैटल नहीं करूंगा, तुम लोग को यहाँ पे सुबह होने का वेट करना होगा।
अरे यार हाँ भाई लगता है कि आपको रात को डर लग रहा है।
नहीं, मुझे डर तो नहीं लग रहा है, लेकिन देखो अभी रात को तुम लोग के यूनिट्स मुझे सही से दिखाई नहीं दे रहे हैं। जब यहाँ पे सुबह हो जाएगी ना, उसके बाद तुम लोग के यूनिट्स को मरते हुए देख के मुझे काफी ज्यादा मजा आएगा। अरे अगर ऐसी बात है तो फिर हम लोग सुबह होने का वेट करते हैं यार।
तो यार गाइस फाइनली सुबह हो चुकी है।
अभी आप लोग देखना कि शिनचैन और chop की आर्मी मरती कैसे है। लेकिन मेरे यूनिट्स के मुंह के अंदर से जो फ्लेम निकलेगा वो तो आप लोग को रात में ही देख के मजा आएगा, लेकिन रात को शिनचैन और chop के यूनिट्स मरते हुए नजर नहीं आएंगे। तो हम लोग डेथ रन को सुबह में स्टार्ट करने वाले हैं। आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल वाले नोटिफिकेशन को भी ऑल प्रेस कर देना। कैमरा हम लोग यहाँ पे सेट करते हैं, आप लोग गौर से देखने आएगा। शिनचैन और chop की आर्मी एक सेकंड के अंदर अंदर मरती जाएगी। सबसे पहले तो इनका ये वाला स्नेक आ चुका है, एक सेकंड के अंदर अंदर मर गया। अभी मैं सबसे पहले हल्क को आगे की तरफ भेजता हूँ, बल्कि सिर्फ हल्क को नहीं, मेरा गोर्जा भी आगे की तरफ जा रहा है। अभी तो आएगा ये वाला गोर्जा किसी को भी नहीं छोड़ने वाला। ये वाला सांप तो गया नीचे। अभी यहाँ पे इस वाले छिपकली के मरने की बारी है, मगर मुझे लगता है कि राइजन बाहर जाने की कोशिश कर रहा है, मगर एक सेकंड, हल्क के हाथ में ये क्या चीज है? ये किस तरह का वेपन आ गया हल्क के पास? पहले तो मैंने कभी भी ये वाला वेपन नहीं देखा।
अरे यार हमें लगता है कि आपका हल्क बहुत ज्यादा अपग्रेड हो चुका है।
अबे यार गाइस, हल्क तो वाकई में अभी कुछ ज्यादा ही खतरनाक हो चुका है। इसकी आप लोग शक्ल देख रहे हो कितना ज्यादा भयानक है। और शिनचैन और chop का नुबड़ा हल्क सामने की तरफ खड़ा हुआ है। अभी यहाँ पे शिनचैन और chop के इस वाले मगरमच्छ के मरने की बारी है, ये भी ज्यादा देर बचेगा नहीं, क्योंकि हल्क के हाथ में ये वाली स्वॉर्ड मैंने पहले कभी भी नहीं देखी। मगर एक सेकंड, ये क्या कर रहा है? हल्क तो बिल्कुल सामने की तरफ जा रहा है। लगता है कि हल्क को फाइट करने का दिल कर रहा है शिनचैन और chop के नुबड़े हल्क के साथ। ये भी ठीक है। और हम लोग का गोर्जा भी काफी ज्यादा खतरनाक है, ये भी एक्टिवेट हो चुका है। अभी मेरी सारी की सारी आर्मी जा रही है आगे की तरफ, मगर एक सेकेंड, ये वाला यूनिट अभी तक मर क्यों नहीं रहा है?
अरे यार हमें इसको मारना इम्पॉसिबल है।
वो तो अभी तुम लोग को पता चलेगा, मगर सबसे पहले तुम लोग अपने नुबड़े हल्क के काम देखो। और एक सेकंड गया, ये वाला हल्क तो बेचारा गया नीचे गिर के मर गया, और ये वाला मगरमच्छ भी मर चुका है। और एक सेकंड, ये वाला हल्क पता नहीं क्या ही कर रहा है। इसके पास तो काफी ज्यादा स्वॉर्ड्स हैं। पहले इसके पास वो बड़ी वाली स्वॉर्ड थी और अभी इसके पास ये वाली स्वॉर्ड आ चुकी है। मगर एक सेकंड, मुझे लगता है कि राइजन नीचे जाएगा, मगर नहीं, राइजन नीचे नहीं जा रहा है। राइजन बिल्कुल सही जगह पे खड़ा हुआ है। और गोर्जा से अभी तक ये वाला डायनासोर क्यों नहीं मर रहा है? गोर्जा है तो काफी ज्यादा खतरनाक। और एक सेकंड, ये वाला डायनासोर यहाँ पे गिर गया मगर फिर भी नहीं मरा। कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि शिनचैन और chop की आर्मी अपग्रेड हुई हुई है, लेकिन अभी मुझे सबसे ज्यादा खतरनाक ये वाला हल्क लग रहा है। मुझे लगा था कि इसके पास एक वेपन होगा, मगर नहीं, इस वाले हल्क के पास एक वेपन नहीं है। इसके पास काफी ज्यादा ओपी स्वॉर्ड है। देखते हैं कि हम लोग की आर्मी का एक हल्क शिनचैन और chop की सारी की सारी आर्मी को मार सकता है या फिर नहीं। है तो ये काफी ज्यादा खतरनाक, इसके पास पावर्स भी बहुत है। और हल्क का एक मुक्का जब डायनासोर को लग जाए तो फिर आएगा डायनासोर तो बचेंगे नहीं। लेकिन अभी फिलहाल तो मेरे हल्क को ये वाले डायनासोर पेल रहे हैं और पता नहीं क्यों हल्क अपनी स्वॉर्ड नहीं निकाल रहा है। जब हल्क अपनी स्वॉर्ड निकालेगा फिर ये हंड्रेड टेन परसेंट जीत जाएगा।
अरे यार हाँ मैं ये वाला हल्क तो बहुत ज्यादा खतरनाक है।
ये तो मैं तुम लोग को बता रहा हूँ, मेरा एक हल्क यहाँ पे तुम लोग के दोनों को दोनों यूनिट्स को पेल रहा है। तुम लोग इससे अंदाजा लगा सकते हो कि ये वाला हल्क कितना खतरनाक है। मगर तुम लोग के डायनासोर्स भी तो मरने का नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन जीतेगा आएगा हल्क यहाँ पे जीतेगा। मगर मैं अपने हल्क को यहाँ पे टेस्ट क्यों कर रहा हूँ? एक काम करता हूँ कि गोर्जा 2014 को भी सामने की तरफ लेकर आता हूँ।
अरे नहीं हाँ मैं देखते हैं कि आपका एक हल्क हम लोग के दोनों के दोनों सुपर डायनासोर्स को मार पाता है या फिर नहीं।
तुम लोग के सुपर डायनासोर्स यहाँ पे एक सेकंड में मर जाएंगे क्योंकि हल्क ने यहाँ पर एक और नया वेपन निकाल लिया है। यार गाइस ये हल्क क्या कर रहा है पता नहीं आप लोगों ने देखा या फिर नहीं, लेकिन इसके पास एक और वेपन भी है। तीन चार किस्म की स्वॉर्ड्स हैं इसके पास। और ये आप लोग देख रहे हो गाइस, मैं इस वाले वेपन की बात कर रहा हूँ। ये काफी ज्यादा अजीबो गरीब वेपन है और है भी बहुत ज्यादा पावरफुल। नहीं बचेगा यार शिनचैन और CHOP का डायनासोर बचेगा नहीं। और हल्क अभी कुछ ज्यादा गुस्से में आ गया। ये वाला हल्क तो धीरे धीरे मेरा फेवरेट होता जा रहा है। मुक्के तो ये बना बना के मार रहा है और गाइस पावर्स भी इसके पास काफी ज्यादा है। लेकिन देखते हैं कि ये एक हल्क शिनचैन और CHOP के दोनों के दोनों डायनासोर को पेल पाता है या फिर नहीं। इसकी ये वाली कटाना भी काफी ज्यादा खतरनाक है, इसकी ये वाली स्वॉर्ड भी ओपी है। और आप लोग देख रहे हो क्या गाइस कब से इन वाले डायनासोर्स को मारने का ट्राई कर रहा है, लेकिन ये वाले डायनासोर्स मरने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि मेरा हल्क यहाँ पे मर जाए।
मगर एक सेकेंड इंडोमिनस रेक्स गया नीचे, मगर नहीं नीचे नहीं गया, ये अभी तक यहीं पे खड़ा हुआ है।
और आप लोग इसके काम देखो यार गाइस, मैं राइजन के साथ ये फाइट नहीं कर रहा है, सीधा ये जा रहा है हल्क के पास। मेरी आर्मी का हल्क है तो काफी ज्यादा खतरनाक, लेकिन पता नहीं कहाँ पे जा रहा है। लगता है कि हल्क को कुछ ज्यादा ही डर लग रहा है, मगर नहीं आएगा हल्क जीतेगा। मुझे पता है कि हल्क यहाँ पे जीतेगा। हम लोग शिनचैन और CHOP का डायनासोर की हेल्थ देखते हैं। अबे यार गाइस इतनी थोड़ी सी हेल्थ है इन लोग की, एक सेकंड में हल्क पेल देगा इनको। एक सेकंड से ज्यादा ये लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। मगर अभी मुझे लगता है कि हल्क नीचे जाने वाला है। I hope कि यार गाइस हल्क नीचे नहीं गिरेगा। मगर एक सेकंड, ये राइजन क्या कर रहा है? अबे यार गाइस राइजन क्या कर रहा है? हल्क के ऊपर क्यों अटैक कर रहा है? एक नंबर का नूबड़ा यूनिट है। मगर शिनचैन और CHOP का एक डायनासोर तो मर गया। अभी हल्क मारेगा इस वाले डायनासोर को, और वो भी अकेले। धीरे धीरे आगे की तरफ तो जा रहा है, लेकिन अभी पता नहीं अंदर भी चला गया। मुझे लगा था कि यार अंदर नहीं जा पाएगा, मगर मेरी आर्मी का हल्क अंदर भी आ चुका है। और अभी बस एक दफा शिनचैन और CHOP का ये वाला डायनासोर मर गया तो फिर हम लोग जीत जाएंगे। अरे मैं आप नहीं जीतोगे, सिर्फ ये वाला हल्क जीतेगा यार।
CHOP ये वाला हल्क भी मेरी आर्मी के अंदर है, और अगर मेरे इस वाले हल्क ने तुम लोग के इस वाले डायनासोर को भी डिफीट कर दिया तो फिर इसका मतलब ये होगा कि आएगा ये वाला हल्क काफी ज्यादा ओपी है। पावर्स तो इसके पास काफी ज्यादा है। और गया आएगा शिनचैन और CHOP का ये वाला डायनासोर भी मर चुका है।
मानना पड़ेगा हल्क कुछ ज्यादा ही खतरनाक है। अभी मेरी सारी की सारी आर्मी एक साथ आगे की तरफ जाएगी। अभी यहाँ पे इस वाले महमूद के मरने की बारी है और गोर्जा 2014 इसको एक सेकंड के अंदर अंदर पेल देगा। और साथ में हम लोग की आर्मी का हल्क भी है। मगर राइजन पता नहीं क्यों यार गाइस यहाँ पे आज ओपी फाइट नहीं कर रहा है। राइजन भी काफी ज्यादा खतरनाक है, लेकिन सबसे ज्यादा उम्मीदें मुझे गोर्जा 2014 से हो रहा है गाइस। आप लोग देख रहे हो महमूद को ग्राउंड से बाहर फेंक दिया इसने। गोर्जा 2014 की ये वाली पावर सबसे ज्यादा ओपी है, लेकिन ये राइजन क्या कर रहा है? अबे यार गाइस पता नहीं किस तरह का एलियन है, गोल गोल घूम रहा है। मगर यार गाइस गोर्जा 2014 को भी बहुत गुस्सा आ गया है। अभी ये किसी को भी नहीं छोड़ने वाला है, लेकिन इसके सामने वूली राइनो खड़ा है। वूली राइनो को ये नहीं मार पाएगा क्या? गोर्जा 2014 है तो काफी ज्यादा खतरनाक। अब ये बेचारा छोटा वूली राइनो क्या ही अटैक करेगा गोर्जा के ऊपर। गया यार गाइस ये भी गया नीचे। गोर्जा 2014 तो यार सारी की सारी आर्मी को नीचे फेंकता जा रहा है। कुछ ज्यादा ही खतरनाक पावर्स है इसके पास। मगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो हल्क दोबारा से यहाँ पे अकेले फाइट कर रहा है। शिनचैन और CHOP के सारे के सारे मॉन्स्टर्स मर गए और एंकिलोसॉरस को हल्क ने गाड़ी उठा के मार दिया है। ओपी है यार गाइस, हल्क काफी ज्यादा ओपी है। मगर राइजन पता नहीं यार गाइस क्यों गोल गोल घूम रहा है। मुझे लगता है कि डेथ रन से बाहर निकल गया इसलिए इसको गुस्सा आ रहा है। मगर एक सेकंड यार गाइस, गोर्जा 2014
भी गया बाहर। मगर ये लोग काफी ज्यादा बड़े यूनिट्स है तो इन लोग को अंदर आने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन शिनचैन और chop के ये वाले मॉन्स्टर्स भी कुछ ज्यादा खतरनाक हैं, हर किसी के पास डिफरेंट पावर्स हैं। मगर गोडजिला 2014 ने इसको भी नीचे फेंकना था मगर ये नीचे गया नहीं, लेकिन हल्क बाहर निकल चुका है। और यार जब हल्क बाहर निकल जाए तो फिर ये किसी को छोड़ता नहीं है। गोडजिला 2014 मेरे ख्याल से अंदर जाने की कोशिश कर रहा है, मगर अब ये अंदर जाएगा किस तरह। दोनों के दोनों यूनिट्स गोल गोल घूम रहे हैं यार गाइस, पता नहीं क्या ही हो रहा है इन लोग को। मुझे तो लग रहा है कि राइजन और गोडजिला आपस में फाइट कर रहे हैं। शिनचैन और chop की सारी की सारी आर्मी यहाँ पर आ चुकी है और गोडजिला बेचारा अंदर नहीं आ पा रहा है। सबसे बड़ी दिक्कत इसको यही हो रही है कि ये अंदर नहीं आ पा रहा है, मगर अभी ये अंदर तो आ चुका है और लगता है कि मर गया, मगर नहीं यार गाइस ये जिंदा है। गोडजिला 2014 को मारना इतना आसान नहीं है क्योंकि यार गाइस बिलीव मी ये काफी ज्यादा पावरफुल है, लेकिन अब तक सबसे ज्यादा ओपी फाइट हल्क कर रहा है। शिनचैन और chop की आधी से ज्यादा आर्मी को तो इस वाले हल्क ने पेल दिया है और ये वाला हाइड्रा भी गया काम से। अरे यार हाँ मैं ये वाला हल्क तो बहुत ज्यादा ओपी है, इसीलिए तुम लोग की सारी की सारी आर्मी को इसने यहाँ पे पेल दिया है। मगर गोडजिला 2014 यहाँ पे क्या कर रहा है? अबे मारो इसको, शक्ल क्यों देख रहे हो इसकी? और गया, लगता है कि यार गाइस ये गया काम से। मगर ये चीज क्या थी यार गाइस, इसको ज्यादा ही अजीबोगरीब यूनिट था, ग्राउंड से बाहर फेंक दिया गोडजिला 2014 ने इसको। हल्क सारे की सारी आर्मी को ग्राउंड के अंदर मार रहा है और गोडजिला 2014 सारे की सारी आर्मी को बाहर फेंक के मार रहा है। लेकिन अभी ये आर का स्पाइनोसॉरस बेचारा गोडजिला 2014 के साथ फाइट करने के लिए आ रहा है। गया यार गाइस, एक सेकंड में मर गया। गोडजिला 2014 को मारना इम्पॉसिबल है। लेकिन शिनचैन और chop का ये वाला हाथ अभी तक इधर ही है, अभी पता नहीं ये यहाँ पे क्या करेगा। इसकी सारी की सारी आर्मी तो मरती जा रही है। मगर एक सेकंड यार गाइस, शिनचैन और chop का ये एक डायनासोर अभी बचा है, फटाफट से हम लोग इसको भी डिफीट करते हैं। उसके बाद शिनचैन और chop के इस वाले WEDNESDAY HAND का हम लोग फाइट कराएंगे यहाँ पे सेंटर में। उसके बाद देखते हैं कि आगे किसकी आर्मी ज्यादा खतरनाक है। गोडजिला 2014 ब्लू हो चुका है और जब ये ब्लू होता है तो इसकी आंखें भी ब्लू होती हैं, साथ में इसकी जबान भी ब्लू हो जाती है और ये फ्लेम भी ब्लू कलर का निकालता है। लेकिन अभी देखते हैं कि शिनचैन और chop का ये वाला डायनासोर भी मर चुका है। पूरा का पूरा डेथ रन हम लोगों ने क्लियर कर लिया। अभी शिनचैन तू मुझे ये बता कि तेरा ये वाला WEDNESDAY HAND मेरे कौन से यूनिट के साथ फाइट करेगा? अरे यार हमने आप हम लोग के बॉस यूनिट का इस वाले हल्क के साथ फाइट करवाओ।
अरे नहीं यार शिनचैन, ये वाला हल्क बहुत ज्यादा खतरनाक है, हम लोग के हैंड को पेल देगा यार। तुम लोग का हैंड तो पेला जाएगा, लेकिन तुम लोग सोच लो शिनचैन, मैं तो बोलता हूँ कि ये वाला गोडजिला 2014 मर जाएगा यार।
अरे नहीं यार chop, ये वाला गोडजिला 2014 बहुत ज्यादा ओपी है, इसने हम लोग की आर्मी के सारे के सारे यूनिट्स को नीचे फेंक दिया है।
तो फिर शिनचैन मैं तो बोलता हूँ कि हम लोग WEDNESDAY HAND का फाइट करवाते हैं इस वाले राइजिंग के साथ, ये वैसे ही पागल हो चुका है यार।
अच्छा ठीक है chop, हम लोग अपने बॉस यूनिट का फाइट इस वाले राइजिंग के साथ करवाएंगे।
ये तुम लोगों ने बहुत बड़ी गलती कर दी है।
लेकिन चलो ठीक है, मेरा ये वाला राइजिंग भी तुम लोग के इस वाले WEDNESDAY HAND को एक सेकंड में पेल देगा।
अभी आप लोग मेरे
राइजिंग का साइज देखो और शिनचैन और chop के इस वाले WEDNESDAY HAND का साइज देखो।
अरे बस साइज में क्या रखा है, ये है बहुत खतरनाक यार। वो तो अभी हम लोग देख लेंगे। चल तो बहुत ज्यादा ओपी तरीके से रहा है,
मगर ये करेगा क्या, मैं ये तो देखना चाहता हूँ। एक सेकंड यार गाइस, काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल है ये वाला हाथ, लेकिन इसकी पावर्स हम लोगों ने नहीं देखी। अरे यार हाँ मैं ये तो चीटिंग है, आपने हम लोग के हाथ को नीचे फेंक दिया।
अभी शिनचैन राइजन है तो काफी खतरनाक ना।
अरे नहीं हाँ मैं ये चीटिंग है, हम लोग बैठक को दोबारा स्टार्ट करेंगे।
अच्छा ठीक है, हम लोग दोबारा स्टार्ट करते हैं, लेकिन अगर इस दफा तुम लोग का हाथ नीचे गिर गया तो फिर मेरी कोई भी गारंटी नहीं है। मुझे बस इस वाले हाथ की पावर्स को देखना है। मगर एक सेकंड, ये क्या कर रहा है? ये तो उंगलियों से फाइट कर रहा है।
अभी उंगलियों से तो यार हम लोग का राइजन डिफीट नहीं होगा।
और मुझे पता है कि जब अभी राइजन अपने मुंह के अंदर से फ्लेम निकालेगा ना तो ये वाला हाथ यहाँ पे दोबारा नीचे गिरने वाला है। अरे वैसे कैसे नीचे गिरेगा, अभी आपका राइजन मर जाएगा यार। मेरे राइजन को ये वाला हाथ कुछ भी नहीं कर पाएगा। और आप लोग देख रहे हो ये नूबड़ा उंगलियां मार रहा है। अब ये गाइस उंगली से राइजन को मारना तो इम्पॉसिबल है। मगर एक सेकेंड, ये क्या कर रहा है? राइजन को इतना दूर पटक दिया इसने।
अरे यार हाँ मैं देखा हम लोग का ये वाला WEDNESDAY HAND कितना ज्यादा ओपी है।
मानना पड़ेगा शिनचैन, पावर तो है इसके पास। राइजन को उठा के नीचे फेंक दिया, मगर राइजन दोबारा खड़ा होगा। और अभी तुम लोग का ये वाला WEDNESDAY HAND गया नीचे, गया नीचे, लेकिन यार दोबारा बच गया है। पावर्स तो इस वाले हाथ के पास भी काफी ज्यादा है और अभी इसके नीचे जाने का टाइम आ चुका है। मगर यार ये बच गया, नीचे गया नहीं है। मगर कब तक बचेगा इस बात की कोई भी गारंटी नहीं है। हम लोग का राइजन है तो काफी ज्यादा खतरनाक, लेकिन पता नहीं क्यों अपने मुंह के अंदर से फ्लेम नहीं निकाल रहा है। एक दफा अगर राइजन ने अपने मुंह के अंदर से फ्लेम निकाल लिया
तो फिर ये वाला WEDNESDAY HAND
बचेगा नहीं। मगर एक सेकंड, अभी तो इसको कुछ भी नहीं हो रहा है, ये तो नीचे भी नहीं जा रहा। काफी ज्यादा पावरफुल है। मगर वेट यार गाइस, ये आप लोग देख रहे हो ये अपने हाथ से क्या चीज निकाल रहा है? अबे यार गाइस ये पावर्स मैंने पहले नहीं देखी। ये तो अपने हाथ के अंदर से यार गाइस पता नहीं कुछ अजीबोगरीब फ्लेम निकाल रहा है। और एक सेकंड, ये क्या चीज है?
अरे यार हमें देखा हम लोग का मॉन्स्टर कितना ज्यादा ओपी है।
अबे यार गाइस मानना पड़ेगा इसके पास तो बहुत पावर्स हैं। मुझे लगा था कि नॉर्मल यूनिट होगा, मगर नहीं, ये तो कभी अपने हाथ के अंदर से आग निकाल रहा है और कभी अपनी उंगली के अंदर से लावा बॉल निकाल रहा है। काफी ज्यादा अजीबोगरीब यूनिट है यार गाइस। मुझे लगा था कि इसके पास पावर्स नहीं होंगी, मगर बिलीव मी ये बहुत ज्यादा ओपी है। मगर अभी ये बचेगा नहीं, लगता है कि इसके नीचे जाने का टाइम आ चुका है। और फाइनली यार गाइस ये गया काम से। लेकिन ओपी था शिनचैन chop, तुम लोग का ये वाला WEDNESDAY HAND ओपी था। हम लोग कल दोबारा इसको ट्राई करेंगे। अगर आप लोग को ये वाला गेम प्ले ओपी लगा तो यार गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आप लोग से मिलता हूँ एक और गेम प्ले के अंदर। Till then take care and bye bye.